हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, घर पे होंगे और सेफ होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं यूपी Polytechnic Entrance Exam से रिलेटेड बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में, जो न कहीं ना कहीं आपके माइंड में आकर के आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो उसको हटाना हमारा उत्तरदायित्व बन जाता है। डियर स्टूडेंट्स, कई सारे बच्चों के माइंड में ये आ रहा है कि हमारा ट्वेल्व सितंबर, फिफ्टीन सितंबर को जो एग्ज़ाम होने वाला है वो होगा या नहीं होगा। सर हमारा एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा? साथ ही साथ डियर स्टूडेंट्स, आपके माइंड में ये भी डाउट आ रहा होगा कि जो हमने एग्ज़ाम सेंटर चूज़ किया था, क्या हमको वही एग्ज़ाम सेंटर मिलेगा या कोई और मिल जाएगा? सर अगर हमारा सेंटर दूर चला जाएगा तो हम वहाँ एग्ज़ाम देने कैसे जाएंगे? तो उन सभी की सभी बातों के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ अगर इस वीडियो को बिहार, झारखंड, राजस्थान और उत्तराखंड के बच्चे भी देख रहे हैं तो उनके लिए भी लास्ट में एक इंपॉर्टेंट मैसेज है। सो वीडियो में बने रहिए, ध्यान से सारे डाउट्स क्लियर कर देंगे और आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले बच्चों, साइड में हम आपके साथ एक पिक शेयर कर रहे हैं, उसको आप देखिए, वहां से आपका 99% डाउट क्लियर हो जाएगा। बाकी हम क्लियर करते हैं। देखिए पिक में वहां पर लिखा हुआ है बच्चों, प्रवेश पत्र निर्धारित परीक्षा तिथि से आठ दिन पूर्व डाउनलोड किए जा सकेंगे। ये यूपी पॉलिटेक्निक की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से मैंने इसको चेक करके, वहाँ से क्रॉप करके आपके लिए पिक निकाली है। तो आपका एग्जाम बच्चों ट्वेल्व को और फिफ्टीन सितंबर को है, तो आपका जो एडमिट कार्ड है कल से मींस फाइव सितंबर से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, इसकी पूरे चांसेस हैं। फिर आगे बढ़ेंगे बच्चों तो वहाँ पर लिखा हो सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस हेतु विभिन्न इंजीनियरिंग डिप्लोमा, मैनेजमेंट एवं पोस्ट डिप्लोमा पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए प्रवेश परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट तैयार कर ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से लगभग बारह सौ छियानवे संस्थाओं में विभिन्न सड़सठ पाठ्यक्रम की सीटें आवंटित की जाएंगी। दूसरा डाउट आपके माइंड में जो चल रहा था वो क्लियर हो गया होगा। कई सारे बच्चे ये बोल रहे थे कि सर मेरिट पे हमारा एडमिशन होगा, तो साफ साफ बोल दिया गया है कि ऑनलाइन जो एग्जाम होगा या ऑफलाइन जो एग्जाम होगा उसके एग्जाम के बेसिस पे मेरिट तैयार की जाएगी और उसके बेसिस पे ऑनलाइन आप लोगों का क्या होगा, काउंसलिंग होगा, उसके बेसिस पे आपको सीटें अलॉट की जाएंगी। क्लियर है बातें? तो मेरिट बेस पे आपका एडमिशन होने वाला नहीं है, आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा कंफर्म। ये लेटेस्ट अपडेट है, कल की है जो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फिर लिखा है बच्चों, उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा पॉलिटेक्निक दो हज़ार बीस की नई परिवर्तित तिथियां। यहां पर हम आपके साथ शेयर करेंगे कि आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। खूब ध्यान से सुनिएगा हमारी बातों को, फालतू परेशान ना होइए, सेल्फ स्टडी के लिए टाइम जरूर निकालिए बच्चों, ठीक है। और आपको ये भी बता दें कि आपके अपने इस चैनल पर इस समय दंगल क्लास चल रही है, उसका फायदा उठाना मत भूलिए, नहीं तो बाद में पछताना पड़ेगा। तो सुनिएगा बच्चों, ग्रुप ए के लिए क्या इंफॉर्मेशन है। ग्रुप ए का बारह सितंबर दो बीस को एग्जाम होगा, प्रातः नौ से बारह बजे तक होगा, माने तीन घंटे का एग्जाम होगा। उत्तर प्रदेश के समस्त जनपदों में, जहां पर लिखा होगा समस्त जनपदों में बच्चों, वहां पर जान लेना कि ऑफलाइन एग्जाम होगा। जहां कुछ जनपदों में लिखा होगा वहां ऑनलाइन एग्जाम होगा। तो ये बात कंफर्म हो गई आप लोगों को कि सर ग्रुप ए का जो एग्जाम होगा वो ऑफलाइन होगा। सुन लो, ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन नहीं होगा। बहुत सारे डाउट्स बच्चों के माइंड में आ रहे हैं, उनको लग रहा है कि हमारा ऑनलाइन एग्जाम होगा। नहीं यार, ग्रुप ए वालों का ऑफलाइन एग्जाम होगा और सभी जनपदों में होगा। आप जिस जिस डिस्ट्रिक्ट से होंगे प्रयास किया जाएगा कि आपको सेंटर वहीं मिलेगा, ज़्यादा दूर आपको ट्रेवल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपने अपना होम डिस्ट्रिक्ट वहां पर चूज़ किया होगा तो आपको वही मिलेगा, आप वहां पर आराम से एग्जाम दे सकते हैं। क्लियर है बातें? ग्रुप ए का एग्जाम कैसा होगा? ऑफलाइन होगा। आगे बढ़ते हैं, ग्रुप ई वन की बात करते हैं बच्चों, वो भी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि बारह सितंबर दो हज़ार बीस अपराह्न ढाई से साढ़े पाँच, जो ई वन ग्रुप का एग्जाम है वो ढाई से साढ़े पाँच तक होगा उत्तर प्रदेश के समस्त जनपदों में। मतलब इसका एग्जाम भी कैसा होगा? ऑफलाइन होगा। क्लियर हो रही हैं बातें? हमने एक लाइन में ये क्लियर किया बच्चों की जो एग्जाम समस्त जनपदों में होगा वो कैसा होगा? ऑफलाइन होगा। कैसा होगा? ऑफलाइन होगा। और जो कुछ जनपदों में होगा वो कैसा होगा? ऑनलाइन होगा। तो ग्रुप ए का एग्जाम कैसा होगा? ऑफलाइन होगा। और ग्रुप ई वन का एग्जाम भी कैसा होगा? ऑफलाइन होगा। क्लियर है बातें? अगला है बच्चों ग्रुप ई टू के बारे में लिखा गया है बारह सितंबर दो हज़ार बीस ढाई से साढ़े पाँच बजे तक उत्तर प्रदेश के समस्त जनपदों में। इसका भी एग्जाम कैसा होगा? ऑफलाइन होगा। जहां पर लिखा है समस्त जनपदों में, फोटो आपको दिख रही होगी, वहां पर एग्जाम कैसा होगा बच्चों? ऑफलाइन होगा। ठीक है, आगे हम बात करते हैं group B C D F G H I, इन सब का एग्जाम कब होगा? फिफ्टीन सितंबर को होगा, नौ से बारह बजे तक होगा। ऑनलाइन परीक्षा प्रदेश के प्रमुख जनपदों में परिवर्तनीय विवरण, बीच में लिखा है परिवर्तनीय, मतलब जो आपने वहां पर अपना सेंटर चूज किया होगा हो सकता है वो चेंज हो जाए, क्योंकि बच्चों कंप्यूटर सिस्टम हर एक इंस्टीट्यूट में अवेलेबल नहीं है, हर विद्यालय में उतने ज़्यादा सेंटर नहीं बनाए जा सकते हैं, इसलिए कुछ ही जनपदों में ऑनलाइन एग्जाम होगा, वहां पर आपको बताया जाएगा, आपकी एडमिट कार्ड में मेंशन होगा, वहां जाकर के आप अपना एग्जाम देंगे। मतलब B C D F G H I, ठीक है, बी सी डी और एफ जी एच आई पंद्रह सितंबर को एग्जाम होगा और साथ ही साथ कैसा होगा? ऑनलाइन होगा। क्लियर है बातें? अगला समझो बच्चों, group K one, K two, K three, K four, K five, K six, K seven और के एट जो है वो भी पंद्रह सितंबर का होगा, सेकेंड मीटिंग में होगा, ढाई से साढ़े पाँच होगा और इसका भी एग्जाम कैसा होगा बच्चों? ऑनलाइन होगा, प्रदेश के कुछ मुख्य जनपदों में होगा जहां पर टेक्नोलॉजी वहां पर उपलब्ध होगी ऑनलाइन के लिए। तो बातें सबको समझ में आ गई होंगी, माइंड में सारा का सारा जो डाउट रहा होगा बच्चों क्लियर हो गया होगा।
अब आपके पास कितना दिन बचा हुआ है? आज चार तारीख है, फोर सितंबर है, बारह को आपका एग्ज़ाम है, मात्र और मात्र आठ दिन आपके पास बचे हुए हैं, आठवें दिन आपका एग्ज़ाम हो जाएगा बच्चों। तो कमर कस लीजिए, पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। आप क्यों ऐसा वेट कर रहे हो कि मेरा एडमिट कार्ड आएगा तब हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे? ऐसा नहीं है, एग्ज़ाम कराना चाह रही यूपी गवर्नमेंट और अब एग्ज़ाम होगा, क्योंकि मैंने कई बार आप लोगों से शेयर किया है कि इससे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में यूपी बीएड और बीईओ का एग्ज़ाम यूपी में कराया गया है। सो आप ये 100 परसेंट मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम होगा, कोई और कोई कंडीशन नहीं आई तो सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। अगर आपके माइंड में कोई और डाउट आ रहा है तो then आप कमेंट्स में जाकर के कमेंट करिएगा और मुझे बताइएगा, उसका हम आपको ज़रूर ज़रूर सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करा देंगे। अब मैंने स्टार्टिंग में बोला था बच्चों की यूपी पॉलिटेक्निक के साथ साथ बिहार, झारखंड, राजस्थान, उत्तराखंड के लिए भी हमारे पास कुछ सूचना है। वो सूचना ये है बच्चों की आप लोग जो अलग अलग जगहों से ये ढूंढ रहे हैं कि हमारा एग्जाम होगा या नहीं होगा, कैसे होगा। मैंने इसके पहले भी एक वीडियो में शेयर किया था कि अगर आपके समूह वाले प्रदेश में, आपके समीप वाले प्रदेश में, जैसे उत्तर प्रदेश में, यूपी में अगर Polytechnic Entrance Exam हो रहा है, वहाँ कराया जा रहा है, तो मान के चलिएगा कि अब आपके यहाँ भी कराया जाएगा। और हमने बोला था कि अभी आपका जो एग्ज़ाम है वो डिपेंड करता है कि यूपी में होगा या नहीं होगा। तो यूपी में एग्ज़ाम कंडक्ट होने जा रहा है ट्वेल्व सितंबर को, तो आप ये मान के चलिए कि 99% चांस है कि आपका होगा, क्योंकि ग्रुप ए वगैरह में क्या है बच्चों, जो टेंथ क्लास से लोग फॉर्म भरे हुए हैं, अगर उनका मेरिट बेस कर देंगे, सोचो कितनी सारी प्रॉब्लम होगी। कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अभी क्लास टेंथ की अपीयरिंग में थे, उन्होंने अपनी मार्कशीट वहाँ पे अप्लाई ही नहीं की, तो बहुत ज़्यादा समस्या वहाँ पर हो जाएगी। इसलिए पूरा प्रयास ये है बच्चों कि आपका मेरिट बेस पे वहाँ पे नहीं होगा और सत्र तो शून्य होने का कोई चांस अभी नहीं, क्योंकि सत्र चल पड़ा है। बातें समझ में आ रही हैं? तो आप भी ये मान के चलिए कि आपका एग्जाम होगा और आपके लिए इस तरह की कोई भी लेटेस्ट अपडेट आएगी तो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। उसके लिए ज़रूरी है कि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को नहीं प्रेस की हो ज़रूर प्रेस कर लो, जिससे हम कभी भी वीडियो अगर आपको अपलोड करके दें तो आपके पास लेटेस्ट जो है नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। बातें समझ में आ रही होंगी, कोई डाउट आपके साथ नहीं हो रहा होगा। तो ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। शानदार रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते ज़रूर रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।